चैनल के सभी अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
देश के कई हिस्सों में भीषण गर्मी पड़ रही है और कुछ हिस्सों में पारा 50 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया है। ऐसे में मानसून की दस्तक लोगों के लिए किसी बड़ी राहत से कम नहीं है। पूरे देश में पिछले कई दिनों से भीषण गर्मी का कहर जारी है। इस बीच केरल में मानसून आने का असर देखा गया। कई इलाकों में बुधवार को बारिश हुई। केरल में आधिकारिक तौर पर मानसून के 8 जून तक दस्तक देने की संभावना होती है। आमतौर पर मानसून एक जून को केरल में पहुंच जाता है और इसके साथ ही आधिकारिक तौर पर चार महीने के बारिश के मौसम का आगाज होता है। मौसम की जानकारी रखने वाली एजेंसी स्काईमेट के मौसम विज्ञानी समर चौधरी ने बताया कि अगले 48 घंटों के अंदर केरल में मानसून पहुंच सकता है। हालांकि इस साल मानसून कमजोर रहेगा। साउथ वेस्ट मानसून केरल में सबसे पहले दस्तक देता है, जिसके बाद देश के कई हिस्सों में बारिश देखने को मिलती है। हालांकि कल सुबह से मौसम विभाग ने बारिश की चेतावनी जताई है। भीषण गर्मी की वजह से दिल्ली, बिहार और उत्तर प्रदेश समेत कई राज्यों में हाहाकार मचा है। हालांकि कई जगहों पर गर्मी से थोड़ी राहत की भी खबर है। दिल्ली और इसके आसपास के क्षेत्रों के लिए मानसून की सामान्य तिथियां जून के अंतिम सप्ताह में हैं, लेकिन इसमें 10 से 15 दिनों की देरी भी हो सकती है। समर चौधरी ने बताया कि यह पिछले पैंसठ सालों में दूसरा सबसे सूखा साल है। उन्होंने कहा कि प्री मानसून के लिए सामान्य साल एक तीन एक दशमलव पाँच मिलीमीटर है, जबकि जो दर्ज की गई है वो निन्यानवे मिलीमीटर है। बता दें कि देश के कई हिस्सों में भीषण गर्मी पड़ रही है और कुछ हिस्सों में पारा 50 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया है। ऐसे में मानसून की दस्तक लोगों के लिए किसी बड़ी राहत से कम नहीं है। Indiatime24news के लिए साक्षी सिंह की रिपोर्ट।
चैनल के सभी अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।